नमस्कार दोस्तों स्वागा थे आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल मिश्रा जनरल स्टोर पर तो आज मैं एपने शॉप के लिए मंगवाया है मैंने डॉम्स का वाउ किट ये जो है स्टेशनेरी आटम होते हैं इसमें बच्चों के लिए पेंसिल, स्केश, कलर्स और ये जो भी एरेजर, सार्पनर वगर है ये सब पूरा कॉंबो पैक में रहता है तो इसे देख लेते हैं सबसे छोटा पैकेट वाला है ये इसे बड़े पैकेट भी आते हैं तो स्टार्टिंग प्रैस वाला है इसका MRP आप देख सकते हैं मेंशन क किया हुआ है MRP 49 ONLY और ये भी सील पैक है मैं भी आपको इसे खोल कर दिखाऊंगा कि इसके अंदर क्या-क्या हमें मिलता है और 49 MRP ये देख सकते हैं MRP 49 है और इसके पीछे मेंशन जो दिया है बताता हूं मैं इसमें वैक्स क्रेयोन पैक है एक बारा पैकेट वाला बारा क दो के अख नगे पेंसिल पैक है शे शेड मिलेगा और एक स्केल बलेगा और एक इरेजर मिलेगा और एक पैंसिल घृफ करpora की टोकमता हमें बारा काई पैनसिल जो है mechanical pencil मिलती है मैं आपको दिखा दूँगा और यहां MRP मेंशन है 49 और यह MRP तो 49 है पर हमें कितने मिल ला है क्योंकि मेरी shop है हम shop वालो को सस्टे मिल जाती है तो मैं आपको भी बताऊंगा तो चलिए आगे से खूल कर देख लेते हैं यह रहा दोस्तों मैंने से फाल्ड या इसका उपर का हिस्सा और यह रहा एटम इसे देखते हैं तो इसमें एक शार्पनर है है एक्ट्रा लॉंग पैंसिल शार्पनर डॉम्स का और देख सकते हैं लड़की का जो फोटो बना है इसमें इसके ड़स्ट को ही इसका स्कार्ड बना दिया है बहुत ही अच्छा क्रियेटिविटी दिखाया है हाँ पर डॉम्स वालों ने और ग्रीन कलर का है यह और इसका अमर्पी बता देता हूं पांच रुपए अमर्पी ठीक है यह रहा इसका इसका यह रहा इरेजर ड़स्ट फ्री रेजर और यह रहा शार्पनर यह से हम देख चुके हैं और यह रहा इरेजर ड़स्ट फ्री रेजर और यह मेरे ख्याल से यह भी पांच का होना चाहिए तो यह तीन रुपए MRP का है पर इसे हम पांच भी बेश सकते हैं शौप में और यह रहा डॉंस का स्केल 15 सेंटिमिटर का यह पांच रुपए MRP का आता है दोस्तो इसमें MRP आपको दिख जाएगा वैसे इसमें MRP कहीं दिख नहीं रही है लेकिन यह पांच रुपए कहीं आता है दोस्तो यह पांच रुपए का आटाम हो गया यह रहा इसका टॉंस वाटर कलर पैन स्केच पैन से यह छै कलर हैं तीन तीन छै इसकी MRP देख सकते हैं आप दस रुपए पर सेट और यह रहा क्रेयोन्स मूम के कलर हैं बारा शेड हैं इसका क्या है अपना बारा कलर है तो बारा रुपए इसके बनते हैं और यह रहा पैंसिल कलर डॉम्स पैंसिल कलर 6 शेड के और यह भी बारा रुपए MRP का है यह रहा वो पैंसिल मेकेनिकल पैंसिल देख सकते हैं आप इस तरीके का है बहुत ही अच्छा लग रहा है से होल्ड करने में और इससे भी आप पांच रुपए में दे सकते हैं बच्छों को बेज सकते हैं और यहां से यह रबर दिया हुआ इससे धीरे दबाएंगे तो इससे बाहर आएगा पर अभी मैं इससे बाहर नहीं लगा यह मतलब नया पैक है इसलिए और यह सब हो गया तो यह मेंसन किया हुए तो इसमें हम देख रहे थे हैं पूरा समान कितने का है पांच का यह हो गया पांच पांच दस पांच पंदरा पांच बीश और बीश और बीश दस तीस तीस और चलिए बारत तीस दस ब्यालीस और यह होगा आपका ब्यालीस तस 50 to 54 तो यह 54 रुपै का समाने दोस्तों अगर प्रिंट रेट के साब से आप बेचेंगे तो यह 54 रुपैस का होता है अब मैं आपको इसकी प्राइस बता दूं कि हमको कितने का मिला है और इसको बेजने से क्या लाव होता है इसे वैसे एक गिफ्ट पैक ही होता है दोस्तों ये ये बच्चों को रिटर्न किफ्ट में दिया जाता है बड़े अगर में इसे छोटा सा पैक है 49 रुपीज का लेकिन हमको ये लगभग 42 रुपीज का पड़ जाता है और इसमें आइटा में टोटल 54 रुपीज का तो इसे हम सोब के लिए जाए हैं तो सोब के इसाब से बेज भी सकते हैं और बहुत ही अच्छी क्वाल्टी के होते हैं डॉंस के प्रोड़क्ट इवन ये अपसरव को भी सरपास कर गया है भी मार्केट में बहुत ज्यादा इसका डिमांड है और हर बच्चों के स्टेशनेरी किट में आपको डॉंस के लगभग ज्यादा तर मिल रही है तो ये वन टाइम यूज है केवल इसका यहां तक यहां तक रहता है दोस्तों नीड लीड जो है इसका यहां तक रहता है उसके बाद खतम हो जाए गई तो यही था आपको बताना 49 का है और यह हमको शॉक वाले हैं तो 42 का पड़ता है तो यही 10-12 रूपेश में margin हो जाता है single piece बेशने पर और यहीं कोई लेना चाहिए पूरा पकेट तो 50 रूपेश में बेश देते हैं इस तरीके से इसमें margin और फायदा होता है तो जानकारी कैसी लगी अच्छी लगी हो तो कमेंट कर गए बताएं वीडियो लाइक करें और चैनल को पसंद आ रहा है चैनल का कंटेंट वगरा तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और जो नए लोग देख रहे हैं भी सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक्यू फर वाचिंग जय भारत मतागी